Welcome to class and test. Class and test के पूर्व के वीडियो क्लास में आपने सीखा Drop down list बनाना। अब इस Drop down list में यदि आपको modify करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ जो सेलेक्ट है, जनवरी से लेकर के आपको दिसंबर तक, इसमें से आप चाह रहे हैं कि इतना ना सेलेक्ट होकर के सिर्फ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल चार महीने में ही हमारा ऑप्शन में रहे, तो कैसे modify करेंगे, तो वो भी बड़ा सिंपल है। मैं इस जनवरी को सेलेक्ट किया, माउस का लेफ्ट क्लिक दाबा, सेलेक्ट हो गया, चारों तरफ बाउंड्री लाइन आ गया, सेलेक्ट हो गया। डाटा के Data Validation में जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सोर्स में जाऊँगा और इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, सेलेक्ट करके डिलीट किया और ये देखिए हमारा डाटा में हम आ गए हैं और जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल ये चार लिए। ओके, अब हमारा को देखिए ये चार ही ऑप्शन है, है ना। अगर हम चाहते हैं कि ये जो हमारा Drop down list है ये डिलीट हो जाए, तो सेलेक्ट करके कीबोर्ड से डिलीट बटन दाबेंगे तो ये हमारा लिस्ट तो डिलीट नहीं हुआ, सिर्फ ये ऑप्शन डिलीट हो गया कि यहाँ पर, लेकिन ये गायब नहीं हो रहा। इसे हम चाह रहे हैं हटाना, तो कैसे हटेगा, तो इसके लिए भी हमें जाना होगा डाटा के Data Validation में। Data Validation में आकर के यहाँ पर हम क्लियर कर देंगे, इसे ये आप डिलीट कर दीजिए। ठीक है, ओके दाबिए, ओके या क्लियर ऑल कीजिए, ओके। देखिए ये गायब हो गया, सारे के सारा इसका गायब हो गया। यहाँ पर आपका है और यहाँ देखिए Drop down list गायब हो गया, यहाँ भी है और यहाँ भी है। अब मान लीजिए आर यू स्टूडेंट यहाँ से भी मैं हटाना चाहता हूँ, तो क्या करेंगे, Data Validation पर जाएंगे और क्लियर ऑल क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। देखिए यहाँ से गायब हो गया है ना, यहाँ है, यहाँ से है और यहाँ से गायब। अगर पूरे का मैं हटाना चाहता हूँ, सभी में से एक बार मैं हटाना चाहता हूँ, तो Data Validation पर क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन आएगा erase current settings and continue, okay click कीजिए और उसके बाद क्लियर ऑल कीजिए और ओके कीजिए, पूरा का पूरा आपका Drop down list गायब हो गया। तो इस प्रकार से आप Drop down list को modify कर सकते हैं और उसे डिलीट भी कर सकते हैं। Thank you.